इस लोग ब्यूटिफुल ना तो यह चोटा सा प्लांटर है इसको मैंने अपनी स्टैली टेबल पे रखा हुआ इसको बनानो ना बहुत ही ज्यादा तो अगर आप भी बनाना सीखना चाहते हैं तो चलिए फटाफट सीखते हैं तो आज हम लोग बनाने वाले हैं एक छोटा सापोर्ट जो कि मैं अपने रखूंगे स्टैडी टेबल पे तो इसके लिए चीजें मुझे क्या क्या चाहिए एक बोल है यह सूप बोल है एक मोडन स्टिक आप ले सकते हैं सीजर और नारिल का जो फाइबर है और एक थ्रट चाहिए जो में पास बोल्ड है यह सूप बोलता ते मेरे में इसी काम का नहीं था तो मैंने सुचाए कि इसको क्यों ना मैं प्लांटर में कन्वर्ट कर देती तो सबसे पहले प्रॉब्ल और उस पर किसी भी नेल से खूल कर सकते है या फिर एक सबसे इचाएडिया है इससे क्रेक नहीं होता है यह जिसमें इसमें डावना तो यह देखिए इसमें ना यह लाए दिये और तो यह काने पर अब यह हमारा प्लांटर प्लांटर यह बन जुगा है हमारा प्लांटर और यह जो वोडल श्टिक है उसमें अब बनाने वाद है क्शोटी सी मॉस्टिक तो मॉस्टिक मैं आपो बता दे रही है थे इससे वर लिया है मैंने बहुत इजी तरीका टेक डिजी आपलो भी बना सकते इसको यह देखिए वैं इस क्या कना sheet इक सिर्पर राप करते चलिक ठूली करते चलिए मास्पारी बनने के रिडी हो चुकी है इसको क्या बखते है एग ध्रण लेके इसको चारह तरफ से ब्राक करने अब इस बोल में मैं इनारिल का जो नारिल का इसकल होता है इसकल इसको मैं रग दूँगी यह आप कोई भी टुकडा रख सकते हैं पत्थर का और यह जो है मेरा मॉस्टिक बना हुआ वो रग दूँगी जो बनी हुए सेंड है इस अका और बाता हैं तस्मार्ट कॉकड़ीगी दॉटिक बपचिक रखि करते हैं मैं पने, पने दूए फिर अचान को बना है। बाता है Mac को ब हम घ야 दो विर दोल द।किक यह सेंगओान कोने जैधे को और आभानी हाँफिसको इसकाय हो अचाला न।क। अब मुझे इसमें करना गया है मैं थोड़ा सा पहले इसमें पानी एड़ कर दो कि मिट्टी गिली में इसमें इसमें लगा पाऊंगी तो इसमें मैंने लगा दिया है एक ग्रीन पोथोस आप देख पा रहे होगे इसमें मैं इसकी ग्मिट्टी और लगा देती हूं कि यह इसे फोल्ड कर दें और इस तरीके से आप इसको जाओने कर से और जो इसकी रूट्स निकलेंगी हार नौट पे देख भी रहे होगे हार नौट पे मनी प्लांट में रूट निकलती है तो यह रूट्स इसमें आटोमेटिकल इंसार्ट होती जाएगी और आपका यह ग् मेरा बनकर पूरा प्लांटर रेडी हो चुका है इसमें मैंने ब्यूटिफुल सा प्लांट मनी प्लांट लगा दिया है और इसे चाहे तो आप अपने सेंटर टेबल पे चाहे तो अपने स्टाडी टेबल पे चाहे तो आप अपने बैट के साइड कॉर्नर पे रख सकते हैं और यह आपको natural beauty देने वाला है तो thank you guys for watching my channel और मेरे channel को like करे, subscribe करे और share करे और जो bell icon है उसे जरूर प्रेस करें ताकि हर आने वाली notification आपको जल्दी से जल्दी मिल जाए बाई बाई, take care